हेलो फ्रेंड्स, मैं रत्ना मौर्य एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ 555 Shakti चैनल में। आज के वीडियो का जो टॉपिक लिया गया है उन डीएफ या उन डीएम्स के क्वेश्चन को ध्यान में रख के जो बहुत टाइम से ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, बैलेंस हो चुके हैं और सब कुछ ठीक चल रहा है लाइफ में, कुछ का यूनियन हो चुका है, कुछ लोगों का यूनियन नहीं भी हुआ है, कुछ लोगों के डीएम की शादी हो चुकी है, कुछ लोग अपने सोलमेट के साथ हैं, या जो भी मैरिड ट्विन फ्लेम्स थे, अलग-अलग पार्टनर के साथ मैरिड थे, उनकी भी बहुत टाइम से जर्नी और उनको भी काफ़ी बैलेंस फील होने लगा है। उनका अक्सर ये क्वेश्चन आता है कि मैम अब क्या करें, जर्नी का एंड कहाँ होता है, हमें कैसे पता लगेगा कि ये जर्नी हमारी ख़त्म हो गई, क्या लाइफ टाइम ऐसे ही अप एंड डाउन आते रहेंगे, लाइफ टाइम ऐसे ही हम एनर्जी से इफ़ेक्ट होते रहेंगे, या इस जर्नी का कहीं एंड भी है, क्या हम नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं या नहीं जी सकते हैं। तो ऐसे लोगों के क्वेश्चंस को ध्यान में रख के ये पूरा वीडियो मैंने बनाया है और बहुत सारे साइन भी आपको बताऊंगी कि जब ट्विन फ्लेम जर्नी कंप्लीट हो जाती है या फिर कंप्लीट होने के पास में आप रहते हैं कि जस्ट अब ये कंप्लीट ही होने वाली है, तो आपको क्या साइन मिलते हैं और आपको पता कैसे लगेगा कि जर्नी कंप्लीट हो गई है, अब मुझे बहुत ज़्यादा innerwork करने की ज़रूरत नहीं है, अब बैलेंस हो जाने की ज़रूरत है। क्योंकि देखिए इश्यूज़ तो हमेशा कुछ ना कुछ होते ही हैं अपने अंदर और कुछ ना कुछ स्ट्रगल तो पूरे लाइफ टाइम चलता रहेगा, है ना। तो स्ट्रगल तो पूरे लाइफ टाइम चलता रहेगा, लर्निंग भी पूरे लाइफ टाइम चलता रहेगा, लेकिन आपको ट्विन फ्लेम के वीडियोस कब तक देखने हैं, ट्विन फ्लेम की तरह रेगुलर innerwork कब तक करना है, क्या किस चीज़ को पाने के पीछे आप भाग रहे हैं, उसके पीछे कब तक भागना है, सेटिस्फाइड कब तक हो जाना है। <laughs> ओवरऑल कहने का मतलब है कि ये ट्विन फ्लेम जर्नी जैसे जो आप जी रहे हैं उसका एंड कब होगा, कब आप एक नॉर्मल लोगों की तरह लर्निंग करेंगे, नॉर्मल लोगों की तरह लाइफ जीना शुरू करेंगे, ऐसा कब होगा, आपकी जर्नी कंप्लीट कब हो जाएगी। तो इसके लिए कुछ साइन, क्योंकि कुछ लोग छः सात साल आठ साल से हैं, सब कुछ ठीक हो गया है, लेकिन फिर भी ट्विन फ्लेम के वीडियोस देख रहे हैं, उनको कुछ और आस है कि नहीं कुछ और ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, अभी भी लाइफ में प्रॉब्लम क्यों है, तो वो सारी चीज़ें कवर करेंगे। क्योंकि कन्फ्यूज़न तो है, डेफिनेटली कन्फ्यूज़न है, तभी ये क्वेश्चन आया है। तो इसी टॉपिक पे मैं आपको पूरी क्लैरिटी देने की कोशिश करूँगी। तो सबसे पहले दिमाग से आप सभी ये भ्रम निकाल दीजिए कि ट्विन फ्लेम से शादी नहीं हुई तो आप ट्विन फ्लेम जर्नी में नहीं हैं, या ट्विन फ्लेम आपका थर्ड पार्टी सिचुएशन में है तो कहीं आप किसी भ्रम में तो नहीं हैं, किसी गलत इंसान के पीछे पड़ गए हैं। या कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका पार्टनर मैरिड कहीं और है, पहले से ही आप कहीं और मैरिड है, तो आप सोचें कि नहीं ये मेरा एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर है या मेरा कुछ इशू है, इस वजह से मैं ट्विन फ्लेम जर्नी में हूँ, मैं भ्रम में हूँ। नहीं, अगर आप कोई भी रीज़न हो, इसके अलावा भी बहुत सारे रीज़न होते हैं, कोई भी रीज़न हो, लेकिन अगर आप रिलेशनशिप में स्ट्रगल कर रहे हैं और किसी पार्टनर के थ्रू आपकी अवेकनिंग स्टार्ट हुई है, किसी पार्टनर से मिलने के बाद आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग स्टार्ट हुई है और अंदर कहीं ना कहीं आपके एक राइट पार्टनर पाने की डिज़ायर है, तो हंड्रेड परसेंट आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं। Twin flame journey is real, ये बिल्कुल भी मिथ नहीं है। जो इसमें आपके एक्सपीरियंसेस हो रहे हैं, जो आप चीज़ें लर्न कर रहे हैं, वो बिल्कुल रियल है। अब पार्टनर जिससे आप डील कर रहे हैं वो आपका रियल ट्विन है कि नहीं है, कार्मिक है, सोलमेट है, ये बाद की बात है, ये कंफर्म कराने वाली चीज़ है। लेकिन ट्विन फ्लेम जर्नी में अगर आप रिलेशनशिप में स्ट्रगल कर रहे हैं, आपकी अवेकनिंग चल रही है और आपके अंदर डिज़ायर भी है किसी को पाने की, अपने ट्विन से मिलने की, तो आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हंड्रेड परसेंट है। ठीक, ये चीज़ क्लियर हो गई। अब आगे बात करते हैं कि अब तक, क्योंकि ये जो शुरुआत में है जर्नी में, वो तो अभी अभी शुरुआत में है, उनको तो यही करना है कि बहुत कुछ अभी लर्न करते हुए जाना है। ये वीडियो स्पेसिफिक उन लोगों के लिए है जो बहुत टाइम से जर्नी में है और लगभग सारे इनर वर्क कर चुके हैं और काफ़ी बैलेंस हैं और लगभग लगभग यूनियन कुछ लोगों का हो चुका है या कुछ लोग यूनियन के करीब हैं, ऑन ऑफ सिचुएशन चल रही है। कुछ लोगों का यूनियन हो चुका है, शादी हो चुकी है या शादी नहीं भी हुई है तो अब अपने ट्विन से अलग भी हो चुके हैं, भूल भी चुके हैं, कोई भी सिचुएशन हो सकती है। लेकिन आप लॉन्ग टाइम से हैं, अब आपको रिलैक्स फील होता है। इतना चेक करिए कि क्या आपको रिलैक्स फील होता है, क्या आप सब कुछ अपने अंदर हील जैसा फील करते हैं, क्या आप आपको अपने ट्विन के लिए अभी भी बहुत ज़्यादा क्रेविंग होती है, क्या आपको अभी भी बहुत ज़्यादा डिज़ायर है अपने पार्टनर से मिलने का, पाने का उसको? अगर है तो अभी आपकी जर्नी चल रही है, डिज़ायर ख़त्म हो गई है, बैलेंस हो गए हैं, पाने की कोई डिज़ायर नहीं है, मिलने की कोई डिज़ायर नहीं है। आपको पता है कि मैं ईश्वर के साथ कंप्लीट फील कर रही हूँ या कर रहा हूँ, तब आप काफ़ी क्लोज़ हैं अपनी जर्नी ख़त्म करने के। ये भी एक साइन है जो सबको अक्सर पता ही है। तो चलिए मैं पॉइंट टू पॉइंट साइन की बात करती हूँ। सबसे पहले मेंटल और एनर्जी लेवल के आपको साइन बताती हूँ जो आपके अंदर हीलिंग प्रोसेस के थ्रू आपको साइन मिलेंगे, वो साइन पहले बता देती हूँ। उसके बाद स्पिरिचुअल या यूनिवर्स से अलग से साइन क्या मिलते हैं आपकी जर्नी जब कंप्लीट हो जाती है, वो बताऊँगी। देखिए, अगर आपकी जर्नी कंप्लीट हो चुकी है और फिर भी आप वीडियोस देख रहे हैं, फिर भी आप इनर वर्क कर रहे हैं, फिर भी सोच रहे हो कुछ और अच्छा हो जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी लाइफ में, तो ये रॉन्ग है। अब आपको कैसे पता चलेगा आपकी जर्नी कंप्लीट हो चुकी है? तो ये सात साइन सुनिए। पहला साइन, रिलेशनशिप से रिलेटेड आपके इश्यूज़ हैं, इस वजह से आपको ये ट्विन फ्लेम जर्नी मिली है, ठीक है। तो आप पहला साइन ये है कि learn your mistakes in relationship. आप अपनी सारी मिस्टेक्स जो कि अक्सर आप रिलेशनशिप में करते आए हैं, उन सारी मिस्टेक्स का आपको आंसर मिल जाता है, रियलाइजेशन होता है और वो सारी मिस्टेक्स रियलाइज़ करने के बाद आप सुधारने के लिए तैयार हो जाते हैं। खुद आपको पता चल जाता है। जब पता चल जाता है तो ये एक साइन है कि अब आपका रिलेशनशिप में स्ट्रगल समाप्त हो जाएगा, आपकी जर्नी कंप्लीट हो जाएगी या होने के प्रोसेस में है, बहुत क्लोज है। दूसरा sign, clear your relationship karmas. Relationship से रिलेटेड आप अपने सारे कर्मा क्लियर कर लेते हैं। कर्मा क्लियर और जान लेना ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि आप अपने रिलेशनशिप के सारे मिस्टेक्स पता तो हो गए आपको, लेकिन क्योंकि आपके कर्मा है, क्योंकि प्रीवियस आप कुछ चीज़ें पहले नहीं जानते थे रिलेशनशिप के बारे में या चीज़ों के बारे में, तो आपने कुछ गलतियाँ करी हैं, आपने किसी को हर्ट किया है, आपकी वजह से बहुत सारे लोगों को हर्ट हुआ है, किसी ने कर्स किया है या कोई लोग आपकी वजह से परेशान रहे हैं, तो वो सारे पेन तकलीफ़ जो किसी को मिला है आपकी वजह से, वो रिटर्न आपको झेलना पड़ता है। तो ट्विन फ्लेम जर्नी में जो हमको इतना सफरिंग होता है, पेन होता है, एक तरीके से कर्मा भी साथ में रिलीज़ हो रहा होता है, साथ में लर्निंग प्रोसेस के साथ में कर्मा भी रिलीज़ हो रहा होता है। तो हम रिलेशनशिप से रिलेटेड सारे अपने कर्मा क्लिनज कर लेते हैं और यूनिवर्स की तरफ से आपको बता दिया जाता है कि भाई ये सारे कर्माज आपके थे, इस इस वजह से आप स्ट्रगल कर रहे थे और ये कर्माज आपके अब पूरी तरीके से क्लियर हो गए हैं। ये साइन आपको यूनिवर्स की तरफ से मिल जाता है। तीसरा साइन है अट्रैक्ट व्हाट यू वांट. आप जिस चीज़ के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, जो आपके अंदर डिज़ायर है, जैसे होता है ना कि हम सोचते हैं कि हमको ये चाहिए वो चाहिए, जिस चीज़ के लिए आप स्ट्रगल कर रहे हैं उस वो चीज़ आपको मिल जाती है। जब आपका ट्विन फ्लेम जर्नी का एंड होता है ना, सबसे पहले तो वही रिलेशनशिप के मिस्टेक्स सीखते हैं आप, उसके बाद फिर सारे कर्मा क्लियर करते हैं और तीसरा स्टेप में यही आता है कि आप जो चाहते हैं वो आपको मिल जाता है। ये तीसरे स्टेप में आता है। सारी हीलिंग कर्मा क्लियर होने के बाद जो आपके मन में चल रहा है, जो आपके डिज़ायर्स है, वो आप अट्रैक्ट कर लेते हैं। अब इसी में आता है यूनियन। सारे कर्मा क्लियर करने के बाद, सब कुछ लर्न करने के बाद अंत में लोगों का यूनियन हो जाता है इसी स्टेट में, इसी स्टेप में। और अगर किसी का यूनियन होना नहीं लिखा है मान लीजिए, या किसी के पार्टनर कहीं और पहले से ही मैरिड हैं, या फिर आपके पार्टनर की कहीं और शादी हो गई है, या आपकी ही कहीं और शादी हो गई है, ऐसा हो गया है, या फिर किसी भी रीज़न से आपका और उनका कर्मा अलग-अलग लोगों के साथ सोल कॉन्ट्रैक्ट है और आपका अलग होना निश्चित है, ऐसा कुछ है, तो फिर भी आप जो चाह रहे होंगे वो आपको मिल जाएगा। अगर उनके साथ आप हारमोनियस यूनियन चाह रहे होंगे तो वो मिल जाएगा। अगर आप उनसे कट होना चाहते होंगे तो आप कट भी हो जाएंगे। अगर आप अपनी लाइफ में ऐसा चाहते होंगे कि आपको कोई सोलमेट मिले या आपकी लाइफ में भी कुछ अच्छा हो रिलेशनशिप से रिलेटेड, वो आप अट्रैक्ट कर लेंगे। अगर आप रिलेशनशिप चाहते ही नहीं, अगर आप लाइफ टाइम अकेले रहना चाहते हैं और उसमें आप खुशी फील कर रहे हैं तो गॉड आपको वो भी दे देते हैं। और अगर ऐसा कुछ फाइनेंशियल स्टेबिलिटी चाहते हैं, लाइफ में कुछ अबंडेंस चाहते हैं, ग्रोथ चाहते हैं, अगर वो चाहते हैं तो आप वो अट्रैक्ट कर लेंगे। क्यों आपको लास्ट में ऐसा क्यों होता है कि जो आप चाहते हैं वो मिलता है? वो आपके पुण्य कर्म होते हैं। क्योंकि ट्विन फ्लेम जर्नी में इतने टाइम से स्ट्रगल करते करते आपने बहुत सारा कुछ झेला ज़रूर, लेकिन आपने बहुत सारा साथ में साथ नाम जाप किया, बहुत सारा आ, लोगों की हेल्प की, मदद की, तो वो सारे पुण्य कर्म आपके इकट्ठा हो रहे थे। उन पुण्य कर्मों का आपको फल नहीं मिल रहा था क्योंकि आप अपना कर्मा और बाकी सारी टेंशन, लर्निंग, वो सारी चीज़ें फेस कर रहे थे, तो पुण्य कर्म थोड़े थोड़े आपको मिल रहे थे, सारे नहीं मिल रहे थे। तो वो अंत में मिलता है जब हम सारा क्लियर कर लेते हैं तो एंड में फिर जब सारे नेगेटिव कर्म ख़त्म हो जाते हैं, नेगेटिव सफरिंग ख़त्म हो जाती है, तो अंत में हम वो सारा कुछ, वो सारे हमारे पुण्य कर्म, अच्छे कर्म इकट्ठे हो जाते हैं। जितना हमने नाम जप किया, जितनी पॉजिटिव एनर्जी हमने कलेक्ट की, वो सारा इकट्ठा हो जाता है। और फिर हम जो चाहते हैं, जैसा चाहते हैं, हाँ ये है कि आपकी चॉइस होती है, कहीं ना कहीं आप वहाँ पे चॉइस रखेंगे अपना, क्योंकि आपको चॉइस दी जाती है कि बेटा आप बताओ आपको क्या चाहिए। अगर आप हील हैं तो अच्छी चॉइस मांगेंगे <laughs> और अगर आप थोड़ा सा कम हील हैं तो फिर से आप कोई डिज़ायर मांग मांग सकते हैं। लेकिन उस लेवल तक तो लोग इतने समझदार हो जाते हैं कि उनको एकदम पता हो जाता है कि उनको क्या चीज़ लाइफ में ज़रूरी है, तो वो वही चीज़ मांगते हैं और फिर वो हैप्पी हैप्पी लाइफ बिताते हैं। हाँ, ये तीसरा साइन है आपके लिए। चौथा, learn purpose of twin flame journey. ठीक है, मैंने तो अभी आपको तीन साइन भी बताए और तीन स्टेप भी बताए, तो होता तो यही है, लेकिन बीच में आप अपना सोल पर्पस भी लर्न कर लेते हैं और साथ में ट्विन फ्लेम जर्नी का पर्पस लिटरली और बिल्कुल डेफिनेटली क्लियरली आपको पता चल जाता है कि आप ट्विन फ्लेम जर्नी में क्यों आए थे, क्या पर्पस था, क्या हीलिंग की आपने, इसका क्या मकसद था, ओवरऑल आपको पता चल जाता है। अंदर से आप सेटिस्फाइड फील करते हैं, एक्सेप्टेंस फील करते हैं और माइंड क्लियर फील करते हैं कि यस अच्छा तो मेरा ट्विन फ्लेम जर्नी इसलिए मुझे मिला था, यस मैं सारा कुछ जान गई हूँ या जान गया हूँ। और फिर आप बिल्कुल अंदर से पीसफुल और एक्सेप्टेंस एनर्जी फील करते हैं। ये सब भी एक साइन है कि आपकी ट्विन फ्लेम जर्नी कंप्लीट हो चुकी है या आप इस वक्त ट्विन फ्लेम जर्नी कंप्लीट करने के काफ़ी क्लोज़ हैं, अगर आपको ऐसी फीलिंग्स आ रही है जो मैंने ऊपर चार बताएं तो।
छठवां साइन है भक्ति से रिलेटेड। आप अभी तक बहुत पूजा पाठ, भक्ति, नेगेटिव एनर्जी इन सब के पीछे पड़े रहे, सोचते रहे कि ये पूजा कर लूँ तो ये हो जाएगा, वो कर लूँ तो वो हो जाएगा, ऐसा कर ले तो ऐसा हो जाएगा। जब आपकी ट्विन फ्लेम जर्नी ख़त्म हो जाती है तब तक आप भक्ति का सही मतलब लर्न कर लेते हैं। तब आप बहुत पूजा पाठ नहीं भी करेंगे ना, तब भी आप भक्ति में इन्वॉल्व रहेंगे। ऐसा नहीं है कि पूजा पाठ करने से इंसान भक्ति में नहीं जाता, जाता है, लेकिन आपका लेवल अलग हो जाएगा। ट्विन फ्लेम जर्नी कंप्लीट होने के बाद, इतनी सारी लर्निंग करने के बाद, भक्ति की भी लर्निंग होती है ना बीच में, तो रियली में आपको पता लग जाएगा कि एक्चुअल भक्ति होती क्या है। और फिर क्या होता है कि आप फीलिंग वाइज गॉड से कनेक्ट हो जाते हैं, नाम जाप के वाइज गॉड से कनेक्ट हो जाते हैं। अंदर से आपके इतना ग्रेटिट्यूड होता है गॉड के लिए कि आपका हर पल भक्ति में, पूजा में अपने आप ही सरेंडर हो जाता है। मतलब आपको रोज़ रेगुलर उठ के धूप बत्ती अगरबत्ती नहीं करनी पड़ेगी, आपको रेगुलर उठ के मेडिटेशन भी नहीं करेंगे आप, फिर भी आप बहुत हाई वाइब्रेशन में रहेंगे, हील रहेंगे। कोई आपको धूप अगरबत्ती नहीं जलानी होगी, फिर भी आप सारी नेगेटिव एनर्जी से दूर रहेंगे और एकदम गॉड के करीब रहेंगे। और यही एक रीज़न है कि जब किसी की ट्विन फ्लेम जर्नी कंप्लीट हो जाती है या बहुत वो हाई वाइब में आ जाता है, लाइफ में सारे प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाते हैं, तो उसके ऊपर इन सब चीज़ों का इफ़ेक्ट पड़ना, न्यू मून का, फुल मून का जो एनर्जी, नेगेटिव एनर्जी अटैक्स होते हैं, भूत प्रेत, दुनिया भर की चीज़ें, डार्क एनर्जी, इन सभी के अटैक से वो बहुत दूर हो जाता है। और भक्ति कर कर के मतलब फीलिंग वाइज वो गॉड के काफ़ी करीब हो जाता है। और फिर नेचुरली वो मेडिटेशन और ये सारी चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होता है, वो अपना नॉर्मल लाइफ जीना शुरू कर देता है। और नॉर्मल लाइफ जीते हुए भी वो बहुत ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में होता है, एनर्जी उसकी ड्रेन नहीं हो रही होती। अगर आप भी सब कुछ समझ चुके हैं एंड अब आपको, आप भक्ति में भी हैं और साथ में कुछ प्रैक्टिसेस नहीं कर रहे हैं, मेडिटेशन साधना कुछ भी नहीं कर रहे हैं, फिर भी आप हाई वाइब्रेशन में हैं, फिर भी आपके ऊपर नेगेटिव एनर्जी का कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा, फुल मून का, न्यू मून का कुछ खासा इफेक्ट नहीं पड़ रहा, फुल मून आ रहा है जा रहा है, आपको कुछ पता नहीं लग रहा, तब समझ लीजिए आपकी जर्नी कंप्लीट हो गई है। साथ में आपके अंदर से डिज़ायर भी ख़त्म हो गई है किसी को पाने की, या नहीं वो आए वो आपको कंप्लीट करे, ऐसी डिज़ायर ख़त्म हो गई है, तो आपकी ट्विन फ्लेम जर्नी कंप्लीट हो चुकी है। यहीं तक आपको लर्न करना था। अब आप अपनी नेचुरल एक्टिविटीज़ में, जैसे आप ट्विन फ्लेम जर्नी में आने के पहले लाइफ जीते थे, वैसे लाइफ अब आप जी सकते हैं। बस अंत में आपको ध्यान वही देने की ज़रूरत होती है कि आप नेगेटिव जो बहुत ज़्यादा इन्हीं सब चीज़ों में है, नेगेटिव वाइब्रेशन में है, उनसे बहुत ज़्यादा कनेक्ट नहीं रहना, नहीं तो उनकी एनर्जी का इफ़ेक्ट आपके ऊपर पड़ता है और आप ड्रेन होने लगते हैं, आपकी एनर्जी हाई से लो की तरफ ट्रांसफ़र होने लगती है, तो उसका थोड़ा बहुत इफ़ेक्ट आपके ऊपर आ सकता है। बस अब आप नॉलेज इकट्ठी ज़रूर करें, लेकिन नेगेटिव लोगों के ज़्यादा क्लोज़ ना हो, बहुत लंबी बातें ना करें।
खास करके वो लोग जो रिलेशनशिप में स्ट्रगल कर रहे हैं, उनके बहुत ज़्यादा करीब ना रहें, उनको बहुत ज़्यादा इंटरटेन ना करें, उनको उनके हाल पे छोड़ दें, उनकी लर्निंग उन्हें खुद लेने दें और ख़ुद अपना एनर्जी प्रोटेक्ट करें और हाई वाइब्रेशन में रहें, हाई वाइब्रेशनल एक्टिविटीज़ में रहें। ठीक है, तो यही सारे साइन होते हैं कि आपकी ट्विन फ्लेम जर्नी कंप्लीट हो चुकी है। अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी कंप्लीट करने के काफ़ी नज़दीक हैं तब भी आपको ये साइन रिजोनेट करेंगे। तब क्या होगा, तब थोड़ा सा अप एंड डाउन होगा, आप इन वाइब्रेशन में रहेंगे लेकिन साथ साथ कभी कभी बहुत ज़्यादा नेगेटिव वाइब्रेशन में भी चले जाएंगे, स्विच होगी आपकी एनर्जी, थोड़ा इन्फ्लुएंस होगी, है ना, बैलेंस नहीं रहेंगे। लेकिन हाँ, वो अगर आपको ये सारे साइन मैच हो रहे हैं तो इसका मतलब आप काफ़ी क्लोज़ हैं। कभी कभी आप नेगेटिव हो सकते हैं, लेकिन जल्द ही एक ऐसा टाइम आने वाला है जब आप एकदम पूरी तरीके से इन्हीं वाइब्रेशन में स्विच हो जाएंगे, फिर नेगेटिव एनर्जी की तरफ आप ड्रेन नहीं होंगे या फिर डाउन फिर से नहीं जाएंगे। आप परमानेंटली अपने आप को इस एनर्जी में स्टेबल कर लेंगे। लेकिन अगर आपकी एनर्जी परमानेंटली जो मैंने छः साइन बताया उसमें स्टेबल नहीं है, अभी भी आपको डिज़ायर है, अभी भी आपको ऐसे लो फील होता है, अभी भी आप अपने मिस्टेक्स पूरी तरीके से लर्न नहीं कर पाए हैं, अभी तक कर्मा क्लियर नहीं हो पाया है, रिलेशनशिप से रिलेटेड लर्निंग प्रॉपर नहीं हो पाई है, जो चाहते हैं वो अट्रैक्ट नहीं कर पाए हैं, अभी भी कुछ ना कुछ डिज़ायर शेष है, गॉड से कनेक्शन भक्ति प्रॉपर फील नहीं हो रही है, तो इसका मतलब है नज़दीक तो हैं आप लेकिन कंप्लीट नहीं हुई है अभी आपकी, अभी कुछ और बाकी है और जैसे ही आप उसे लर्न करते हैं आपकी जर्नी कंप्लीट हो जाएगी। तो उन लोगों का क्वेश्चंस कि मैम क्या हम ज़िंदगी भर ऐसे ही रहेंगे क्या, या हम नॉर्मल लाइफ भी जी पाएंगे, तो यस, आप नॉर्मल लाइफ भी जी सकते हैं। बहुत सारे लोग नॉर्मल लाइफ जी रहे हैं, उनसे डिस्कस करने के बाद ही मैं आपको बता रही हूँ। जेन्युइनली ट्विन फ्लेम जर्नी में थे, हीलिंग की, यूनियन भी हुआ, बाकी सारा प्रोसेस भी हुआ, लर्न भी किया, कर्मा हीलिंग भी किया और अब नॉर्मल लाइफ जी रहे हैं। ये लगभग जर्नी कितने सालों की होती है, लगभग तीन साल, दो साल, चार साल, पाँच साल। जो सही से अगर innerwork कर रहा है तो तीन साल, चार साल, पाँच साल में जर्नी पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाती है। और अगर बात करें कि यूनिवर्स से आपको क्या साइन मिलते हैं, तो यूनिवर्स से आपको यही साइन मिलेंगे कि आपका सारा कर्मा फिनिश हो गया है। वो आपको आपके सारे कर्मा फिनिश होते हुए दिखा देंगे ड्रीम वगैरह में, या फिर आप बहुत सारा बैग लिए थे और अचानक सारा बैग छूट गया, अब आपके पास कोई बैग नहीं है, आप बिल्कुल खाली हाथ हैं और बहुत हैप्पीनेस के साथ आगे बढ़ रहे हैं, ऐसा कोई ड्रीम दिखा देंगे। या सीधे आपको मार्कशीट दे देंगे कि ये रहा आपका फाइनल ईयर का रिज़ल्ट, आप पास हो गए हो, ऐसे भी दिखा देंगे। स्कूल के ड्रीम आपको आएंगे, स्कूल में आपका नाम अनाउंस किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि आप पास हो गए हो, या फिर आप अपने आप को डिग्री पाते हुए फील करो, क्योंकि ट्विन फ्लेम जर्नी एक स्कूल की तरह है।
इसीलिए इसमें आपको स्कूल के ड्रीम, मार्कशीट के ड्रीम, टेस्ट देते हुए ये सारे साइन ज़्यादा मिलते हैं, ये सारे चीज़ों से रिलेटेड ड्रीम्स ज़्यादा आते हैं। तो आपको ड्रीम्स के थ्रू या मैसेज के थ्रू या विजन्स के थ्रू गॉड आपको क्लियर कर देंगे कि आपकी जर्नी कंप्लीट हो गई है या फिर आपका ये ये कर्मा क्लियर हो गया है, कुछ बाकी रहेगा तब आप नई ट्रेन पकड़ेंगे। जैसे कि मैंने कुछ दिन पहले ऐसा अनाउंस किया था, कुछ चैनलिंग के दौरान मैंने बताया था कि कुछ डीएफ हैं जिनकी ट्रेन छूट गई है और वो कुछ सामान लेकर के नई ट्रेन में चढ़ रही हैं। इसका मतलब है कि उनकी जर्नी कंप्लीट नहीं हुई है, लेकिन उनके जर्नी का एक फ़ेज़ ख़त्म हुआ है और वो किसी नई चीज़ में इन्वॉल्व हो गई है। मतलब उनकी जर्नी में कुछ नया लेसन स्टार्ट हो गया है, अब उनको नई तरीके से लर्निंग सीखनी पड़ेगी, नया उनका एक और जर्नी स्टार्ट हो रहा है। तो ऐसी जो डीएफ हैं जिनको रेजोनेट किया वो थोड़ा अलर्ट रहें, क्योंकि अभी आपकी जर्नी चल रही है और आप सीखने वाले हो बहुत कुछ। और जहाँ तक यूनियन की बात करी जाए तो बहुत सारे लोगों के ट्विन फ्लेम जर्नी में यूनियन होते हैं, कुछ लोगों के नहीं होते हैं। कुछ लोगों के डीएम ही मैरिड होते हैं पहले से, डीएफ अलग मैरिड होती हैं, तो उनका ओनली हारमोनियस यूनियन होता है, एक अच्छी नॉर्मल बातचीत। तो सभी की जर्नी अलग-अलग है और सबका एंड रिज़ल्ट अलग-अलग होता है। तो किसी की भी जर्नी के रिज़ल्ट को या फिर किसी की जर्नी देख करके अपनी जर्नी को कंपेयर नहीं करना है, अपना खुद का अलग लर्निंग जो गॉड आपको दे रहे हैं उस पर फोकस करना है। ओके फ्रेंड्स, तो ये थी आज की गाइडेंस। अगर आपको कोई भी डिस्कशन करना है जर्नी के बारे में, कहीं स्टक हो गए हैं या आपकी जर्नी के अकॉर्डिंग आपको क्या इनर वर्क करना चाहिए, कुछ भी डिस्कस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर दिया हुआ होता है, आप नंबर चेक करके पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं। फर्स्ट ओनली मैसेज करें, कॉल डायरेक्ट ना करें। Okay friends, God bless you all. ओम नमः शिवाय, ओम साई।